गुणातीतो अक्षरं ब्रह्म भगवान पुरुषोत्तमः। जनो जानम निदं सत्यं मुच्यते भवबंधनात्।
आप अपने आप को ठीक तरह से एडजस्ट करें, आपकी दुनिया ठीक हो जाएगी। कंप्लेन करके मत जिए। एक अंग्रेजी में कहावत है, man is born crying, he lives complaining and he dies unsatisfied. व्यक्ति रोते रोते पैदा होता है, फरियाद करते करते जीता है और पूर्ण असंतोष के साथ मरता है। इतना बाकी है, इतना करना था, अगर और दस साल का समय दे दिया होता मुझे भगवान ने तो ये भी कर देता। असंतोष के साथ मरता है। तो अपने आप को ठीक करना वो क्या है, चलो प्रैक्टिकल अब बात करेंगे। अपने आप को ठीक करना ताकि अपनी दुनिया ठीक हो जाए, वो बात क्या है? प्रथम अगत्य की बात है, आप जो भी कार्य करते हो, जो भी प्रवृत्ति में आप प्रवृत्त हो, जो भी शायद आप सेवा कार्य करते हो या आपका जो भी व्यवसाय हो, उसमें नैतिक प्रामाणिक पुरुषार्थ आप रखें। हम पुरुषार्थ करते हैं, हम सभी परिश्रमी हैं, लेकिन नैतिकता के साथ, प्रामाणिकता के साथ, जिसको अंग्रेजी में एथिक्स बोलते हैं, उसके साथ हमें पुरुषार्थ, सेवा कार्य या कोई भी प्रकार की प्रवृत्ति करनी चाहिए। प्रथम ये बात है परिश्रमी बनना। जब काम होता है तब हम काम कर लेते हैं, लेकिन एक हैबिट बनाना, एक आदत सी बात जीवन में तय करना कि मैं जब तक आठ घंटा अपना व्यवसाय, व्यवसाय ना हो तो कोई कुछ सेवा कार्य, कुछ सेवा कार्य ना हो तो कुछ पठन, लेकिन आठ घंटा अगर मैं कार्य न करूं तो मुझे खाने का अधिकार नहीं है, मुझे पीने का अधिकार नहीं है, मुझे सोने का अधिकार नहीं है। जब दो हज़ार की साल में तत्कालीन अमेरिका के राष्ट्र प्रमुख बिल क्लिंटन भारत आए थे, तब हैदराबाद में हाईटेक सिटी में वे पधारे थे और उनका एक कार्यक्रम वहां I T professionals के लिए रखा गया था। उसमें बिल क्लिंटन ने बहुत एक अच्छी बात की थी कि मैं समझता हूं और मुझे ये इंफॉर्मेशन दी गई है कि भारत में पाँच सौ चालीस मिलियन युवा हैं, मतलब चौवन करोड़ युवा हैं जिनकी आयु पंद्रह से पैंतीस के बीच है।
चौवन करोड़, हाँ, जिनकी आयु पंद्रह से पैंतीस के बीच है, मतलब युवा अवस्था में है। फिर बिल क्लिंटन ने कहा कि आठ घंटा, आठ घंटा नहीं तो छह घंटे, छह घंटे नहीं तो चार घंटे भी ये भारत के पांच सौ चालीस मिलियन युवा अगर श्रद्धा से, नैतिकता और प्रामाणिकता से अपने कार्य क्षेत्र में पुरुषार्थ करे तो भारत को महासत्ता और विकसित देश बनाने में कोई नहीं रोक सकता। हर एक की जिम्मेदारी बनती है। तो प्रथम अगत्य की बात है वर्क हार्ड, अपने कार्य क्षेत्र में पुरुषार्थ करना। मैं जिस संस्था से आता हूं वो baps swaminarayan संस्था, आप सभी ने अक्षरधाम देखा होगा, गांधीनगर या Delhi, just raise your hands, सभी ने देखा है। उसी संस्था से मैं आता हूं और इस संस्था को विश्वव्यापी बनाई, यूनाइटेड नेशंस तक एक स्थायी दर्जा दिया एनजीओ के रूप में। वे हमारे गुरुहरि थे परम पूज्य प्रमुख स्वामी महाराज, जिनकी जन्म शताब्दी महोत्सव इस साल हम मना रहे हैं नवंबर दिसंबर में दो हज़ार बाईस, इसी साल में अहमदाबाद में सात सौ पचास एकड़ जमीन पे बहुत बड़ी एक सांस्कृतिक नगरी खड़ी होगी। उनके जीवन और कार्य का प्रदर्शन लोग देखेंगे, प्रेरित होंगे। वहां दस बड़े एग्जीबिशंस होंगे। अभी जो दुबई में ग्लो गार्डन्स आपने एग्जीबिशन में शायद देखे होंगे या फोटोग्राफ्स देखे होंगे, इस प्रकार के ग्लो गार्डन्स आएंगे। वहां मैसेजेस, संदेश प्रमुख स्वामी महाराज के जीवन और कार्य के होंगे। फैमिली वैल्यूज पे, मतलब पारिवारिक मूल्य पे, तनाव किस प्रकार से कम करे या पेरेंटिंग पे, इस सभी पे बहुत बड़े अच्छे एग्जीबिशंस होंगे। लाइट एंड साउंड शोज होंगे। आप सभी को हम इसी मंच पे से निमंत्रित करते हैं कि आप सभी जरूर पधारना। और यहाँ नासिक में ये हमारे पूज्य महाव्रत स्वामी है, जो मुख्य कोठारी स्वामी है, वे सब व्यवस्था भी करेंगे। इनके साथ ये दिव्यानयन स्वामी है, वे यहाँ अक्सर आ, आते हैं। वो प्रमुख स्वामी महाराज उनके जन्म शताब्दी महोत्सव में से ये गुण सबसे बड़ा सीखना है, परिश्रमी बनना है। ये हम प्रथम बात कर रहे हैं कौन से सिद्धांत की? अपने आप को आप ठीक करें तो आपकी दुनिया ठीक हो जाएगी, एक उन्नति की ओर, बेहतरीन जीवन की ओर। प्रमुख स्वामी महाराज ने अपने जीवन काल में दुनिया के साठ देशों में अठारह हजार गांव और शहरों में वे घूमे हैं, लोगों की उन्नति के लिए, उनको संस्कृत करने के लिए, उनको निर्व्यसनी करने के लिए, उनके बच्चों को आप आप अपने बच्चों को शिक्षा के लिए आप स्कूल भेजे, वो प्रेरणा देने के लिए, लोगों को व्यसन मुक्त करने के लिए। साढ़े तीन लाख घर में प्रमुख स्वामी महाराज व्यक्तिगत गए हैं।
हमने प्रमुख स्वामी महाराज को ये आंखों से जब उनकी आयु थी साठ, पैंसठ, सत्तर, पिचहत्तर, तब रात को बारह बजे तक आदिवासी के झोपड़े में उस परिवार के साथ बैठते हुए और उस परिवार को संस्कृत करते हुए देखे हैं। लोग उनको पत्र लिखते थे, मतलब खत लिखते थे, कोई व्यक्तिगत प्रश्न हो, पारिवारिक प्रश्न हो, व्यवसायिक प्रश्न हो, सामाजिक प्रश्न हो, ऐसे साढ़े सात लाख पत्र उन्होंने पढ़े हैं और उनके उत्तर दिए हैं। मतलब करीबन पचास साल तक रोज के सत्तर पत्र के जवाब दिए, सेवेंटी लेटर्स अ डे। कितना परिश्रम जन कल्याण के लिए, लोगों के जीवन उत्कर्ष के लिए। और आपने जो अक्षरधाम देखा, ऐसे छोटे मोटे तेरह सौ कैंपस अपने जीवन काल में प्रमुख स्वामी महाराज ने बनाए और लोगों को समर्पित किया। तेरह सौ hospitals, hostel, schools, colleges, community centre, संस्कार केंद्र, हरि मंदिर, मंदिर, अक्षरधाम, सब मिला के तेरह सौ ऐसे छोटे मोटे एकम सेवाभावी संस्थाएं समाज के बीच रखी और समाज के उत्कर्ष के लिए प्रवृत्त रखी। और आज भी सब तेरह सौ प्रवृत्त है। मतलब पचास साल तक हर पंद्रहवें दिन प्रमुख स्वामी महाराज ने एक संस्था की भेंट, समाज सेवा संस्था की भेंट, समझ लो हर पंद्रहवें दिन एक जमीन का संपादन हुआ, वो जमीन लीगली क्लियर हुई, वहां क्या करना है, हॉस्पिटल, हॉस्टल, स्कूल, कॉलेज, वो तय हुआ बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में हमारे। फिर टेंडर डिश आउट हुए, प्लान फाइनल्स हुए, प्लान लोकल गवर्नमेंट बॉडीज में पास हुए। हम तो एन जी ओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, तो फंड्स रेज हुए और फिर वहां कंस्ट्रक्शन हुआ, दो तीन पांच मजले की जो बिल्डिंग चाहिए वो उसका कंस्ट्रक्शन पूरा हुआ। दो तीन चार व्यक्ति चाहिए जो संस्था चलाने के लिए, बाकी के तो पेड एम्प्लॉइज होते हैं, समर्पित दो चार चाहिए संस्था में, वो तय हुए और उद्घाटन समारोह हुआ और उस संस्था को समाज की सेवा में रख दी। ये जो मैंने कहानी आपको बताई, ये कहानी हर पंद्रहवें दिन प्रमुख स्वामी महाराज ने पचास साल तक पूरी की। ऐसे ते, ऐसी तेरह सौ संस्था प्रमुख स्वामी महाराज ने खड़ी कर दी। Unbelievable story, it is beyond the ken of human intelligence. परिश्रमी बनना, हम चाहे तो हम भी ये कार्य कर सकते हैं, लेकिन उस परिश्रम के साथ नैतिकता और प्रामाणिकता रखना। नैतिकता और प्रामाणिकता से छोटा कार्य भी बड़ा बन जाता है, और बिना नैतिकता, बिना प्रामाणिकता एक बड़ा कार्य भी छोटा बन जाता है। नीतिमत्ता से व्यक्ति आगे बढ़ता है।